हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूँ आपका हमारी एक और नई वीडियो में। अगर आप pahli bar maa ban रही हैं तो आपको ये पता नहीं होगा कि आपको कौन सा काम करना चाहिए, कौन सा काम नहीं करना चाहिए। गर्भवती महिलाओं को नौ महीने तक घर के कुछ काम होते हैं, उनसे अगर हो सके तो दूरी बना लेनी चाहिए, वरना माँ और बच्चे दोनों को नुकसान पहुँच सकता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि आप pregnancy के दौरान कौन से काम कर सकती हैं और कौन से काम आपको बिल्कुल ही नहीं करनी चाहिए। तो आप हमारे इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, वीडियो को कहीं से भी स्किप ना करें। और pregnancy से रिलेटेड और भी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। देखिए, गर्भावस्था के समय बहुत ही नाजुक होता है। इस दौरान महिलाओं का वजन भी बढ़ जाता है और दूसरी ओर शरीर में कई तरीके के बदलाव आते हैं, जो मानसिक भी होते हैं और शारीरिक भी। गर्भ में शिशु के होने की वजह से पेट का वजन भी काफ़ी बढ़ जाता है, जिसकी वजह से महिलाओं को काम करने में बहुत सारी प्रॉब्लम आने लगती है। ऐसे में घर के काम करने भी ज़रूरी होते हैं, लेकिन प्रेग्नेंट महिलाओं को इस समय घर के कुछ कामों से बिल्कुल दूरी बना लेनी चाहिए। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि आप घर के कौन-कौन से काम कर सकती हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि आपको pregnancy में किसी भी तरह का तनाव नहीं लेना है, आपको टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। अगर आप कोई कठिन काम कर रही हैं तो उससे आपको थकावट तो होगी ही, साथ ही साथ आपकी हेल्थ पर भी इसका बुरा प्रभाव पड़ सकता है। वहीं अगर आप कुछ काम नहीं करती हैं और आराम करने का निर्णय कर लेती हैं तो इसका असर भी आपकी pregnancy पर पड़ सकता है। इसलिए आपको घर के काम करने चाहिए, लेकिन वो काम करने चाहिए जो आपके लिए सुरक्षित हो, आपके बेबी के लिए सुरक्षित हो। जैसे कि pregnancy के दौरान आप घर में सब्जियाँ काट सकती हैं, साफ सफाई का काम कर सकती हैं। कई महिलाएँ खड़े होकर सब काम करती हैं, जबकि pregnancy में ऐसा नहीं करना चाहिए। आपको बैठकर सारे काम कर लेने चाहिए। इसके अलावा आप लंबे हैंडल वाली झाड़ू और पोंछे का इस्तेमाल करके घर की सफाई कर सकती हैं। झाड़ू पोंछा लगाने के लिए आपको झुकने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए और ना ही आपको ये सब करते हुए झुकना चाहिए, क्योंकि झुकने से आपके पेट पर दबाव पड़ता है, जो कि pregnancy के दौरान बिल्कुल भी सही नहीं है। अगर ये सब करने में आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आपको ये सारा काम नहीं करना चाहिए, तुरंत के तुरंत छोड़ देना चाहिए। अगर आप चाहें तो बाथरूम की सफाई भी कर सकती हैं, इसमें इको फ्रेंडली क्लीनिंग प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करें। अगर आप ऐसे किसी भी प्रोडक्ट का यूज़ कर रही हैं जिसके अंदर नींबू का रस, बेकिंग सोडा है, तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन केमिकल वाले क्लीनिंग प्रोडक्ट्स को आपको अवॉइड करना चाहिए। अगर आप खड़े होकर बर्तन साफ कर रही हैं तो आप बर्तन धो सकते हैं, लेकिन आपको पंद्रह से बीस मिनट से ज़्यादा खड़े नहीं रहना है, क्योंकि अगर आप इससे ज़्यादा लंबे समय तक खड़े रहेंगे तो आप थक जाएँगे। तो आपको बीच-बीच में थोड़ा-थोड़ा आराम कर लेना चाहिए। तो ये तो मैंने आपको बताया कि आप pregnancy के दौरान कौन से काम कर सकती हैं, चलिए अब बात करते हैं कि आपको pregnancy के दौरान कौन से काम बिल्कुल नहीं करने चाहिए। तो इन कामों में सबसे पहला काम है ज़्यादा भारी सामान उठाना। pregnancy में कमर दर्द तो होता ही रहता है, ऐसे में भारी वजन उठाने से आपको पेट में बहुत ज़्यादा दर्द हो सकता है, तो ये आपके लिए बहुत ही खतरनाक साबित होगा। इसलिए आप पानी की बाल्टी, राशन का सामान जैसी भारी सामानों को उठाने की गलती बिल्कुल ना करें। अगर आपको ये सब सामान उठाने पड़ रहे हैं तो आप अपने किसी भी करीबी की मदद ले सकते हैं, लेकिन ये काम आप खुद ना करें। दूसरा है केमिकल युक्त चीज़ यूज़ ना करें। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि साफ़ सफाई के लिए केमिकल वाली चीज़ों का प्रयोग ना करें, बल्कि अगर हो सके तो आप इको फ्रेंडली प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करें, जिसके अंदर सिरका और बेकिंग सोडा होता है। इनका इस्तेमाल करने से आपको किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन अगर आप कोई भी ऐसा सामान यूज़ कर रही हैं जो कि केमिकल से ही बना हुआ है, तो आप अपने नाक और मुंह को ढक कर रखें, साथ के साथ हाथों में ग्लव्स पहन लें ताकि आपको कोई भी इन्फेक्शन ना लगे। तीसरा है pregnancy में सीढ़ियाँ चढ़ना। pregnancy के दौरान सीढ़ियों को चढ़ने से मना किया जाता है क्योंकि इससे गिरने का खतरा अधिक बढ़ जाता है। तो ऐसे में अगर आपको ऊपर नीचे होना पड़ता है, कहीं जाना पड़ता है, तो कोशिश करें आप किसी को अपने घर पर रखें और उनसे ये सारे काम करवाएं, ना कि आप खुद सीढ़ियों से नीचे उतरें। चौथा है pregnancy के दौरान बार-बार नीचे झुकना, झाड़ू पोछा लगाना, कूड़ा साफ करना, कपड़े धोने के लिए अगर आपको बार-बार नीचे झुकना पड़ सकता है तो आप ऐसे काम बिल्कुल भी ना करें। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि अगर आपको झाड़ू पोछा लगाना पड़ भी रहा है तो आप ऐसे झाड़ू और पोछे का इस्तेमाल करें जिनमें लंबा हैंडल हो, ताकि आपको इस टाइम नीचे ना झुकना पड़े, आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि नीचे झुकने से आपके पेट पर दबाव पड़ता है, जिससे कि आपके बेबी पर भी इफेक्ट पड़ता है और आपकी सेहत पर भी इफेक्ट पड़ता है। इससे आपके पेट में भी दर्द हो सकता है, तो अगर हो सके तो आप नीचे की तरफ ना झुकें। पांचवा है घंटों तक खड़े रहना। अक्सर रसोई में काम करते हुए घंटों तक महिलाओं को खड़े रहना पड़ता है, जो कि उनकी हेल्थ के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं होता। ऐसे में पैरों में सूजन भी आ सकती है। तो ऐसे में अगर आपको बहुत लंबे समय तक किचन में रहना पड़ रहा है तो आप थोड़ी देर के लिए रेस्ट कर लें, थोड़ी देर आराम करें, उसके बाद दोबारा से किचन का काम शुरू करें। एक बार में लगातार पंद्रह मिनट से ज़्यादा देर तक आप किचन में ना खड़े रहें। उम्मीद है अब आप इन बातों का खास ख्याल रखेंगे ताकि आपकी pregnancy आरामदायक और सुखद बनी रहे। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है, जल्दी से वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हाँ, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अब अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो आप हमें comment बॉक्स में comment कर सकते हैं, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।